Afghanistan ने England को हराकर बहुत अच्छा cricket दिखाया। उन्होंने अपने फैंस के दिल जीते, उन्होंने इंडियन ऑडियंस के दिल जीते, लेकिन नहीं जीत पाए आईसीसी का दिल, क्योंकि बहुत छोटी और इम्पॉर्टेंट चीज़ होती है कि आप अपने इक्विपमेंट, अपनी क्लोथिंग और ग्राउंड की रिस्पेक्ट करें। लेकिन आईसीसी खुश नहीं है Afghanistan के इस Player से, क्योंकि उन्होंने ब्रेक करा है code of conduct. Code of conduct एक सेट ऑफ रूल्स होता है जो आईसीसी बनाती है प्लेयर्स के लिए, जो प्लेयर्स को फॉलो करना ज़रूरी होता है, और अगर Player उन्हें ब्रेक करते हैं तो आईसीसी उन्हें पीनलाइज कर सकती है, उन पर फाइन लगा सकती है। इनफैक्ट आईसीसी बैन भी कर सकती है अगर कोई भी Player code of conduct break करता है। अगर आपको बताएं Afghanistan के गुरबाज, जिन्होंने अच्छी बैटिंग दिखाई लेकिन नहीं दिखा पाए अच्छा एटीट्यूड। जी हाँ, 80 रन पे आउट हो गए थे और जब रन आउट होकर जा रहे थे पवेलियन की तरफ तो उसी गुस्से में उन्होंने अपना बैट स्लैम करा था बाउंड्री रोप पर और कुर्सी पर और ब्रेक कर दिया था आईसीसी का कोड ऑफ कंडक्ट। अगर आपको डिटेल बताएं तो गुरबाज ने article 2.2 which comes under ICC code of conduct for players break कर दिया है। और अगर आपको डिटेल में बताएं कि इस आर्टिकल में होता क्या है तो इस आर्टिकल में अब्यूज ऑफ cricket इक्विपमेंट और क्लोथिंग, ग्राउंड इक्विपमेंट और fixtures and fittings during an international match, ये सब होता है इस कोड ऑफ कंडक्ट में। और गुरबाज ने ये कोड ऑफ कंडक्ट ब्रेक कर दिया है। अगर इसका एक्शन बताए कि आईसीसी ने इस पर एक्शन क्या लिया है तो फिलहाल गुरबाज के डिसिप्लिनरी रिकॉर्ड में एक डीमेरिट का पॉइंट ऐड हो चुका है। जी हाँ, और अभी तक का पहला है ये 2 सालों में। अगर आपको एक और रूल वहां पे बता दिया जाए तो अगर किसी भी Player के डिसिप्लिनरी रिकॉर्ड में 4 या 4 से ज़्यादा डीमेरिट पॉइंट आ जाते हैं तो आईसीसी उनको बैन भी कर सकती है। फिलहाल तो गुरबाज बचे हुए हैं क्योंकि उनका ये पहला डीमेरिट पॉइंट था, लेकिन अब उनको संभल कर खेलना पड़ेगा और कोड ऑफ कंडक्ट को ध्यान में रखना पड़ेगा। बाकी आप अपना ओपिनियन बता सकते हैं यहाँ पे कमेंट सेक्शन में। तब तक के लिए देखते रहिए Toofan sports. Like share subscribe Toofan sports.